साइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें FLAME MEDIA और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले एक्सक्लूसिव खबरें। नवाब मलिक ने जितना सोचा भी नहीं होगा उससे ज्यादा मुश्किल में वो आ चुके हैं। जितना अंदाजा भी मलिक को नहीं होगा, जितना मलिक की कल्पना भी नहीं होगी, उससे ज्यादा हालत मलिक की खराब हो चुकी है। अब जब कहीं से राहत की कोई गुंजाइश दिख नहीं रही है तो नवाब मलिक कोर्ट के सामने बिखर गए, बिफर गए, फफक गए और बुरी तरह से रो पड़े। हालात ये हो गए कि मलिक कोर्ट के सामने बुरी तरह से गिड़गिड़ाने लगे। कोर्ट को जबरदस्ती की कहानी बता दी तो ये भी बता दिया कि कैसे उन्हें चढ़ाई जा रही सलाइन यानी कि ग्लूकोज की बोतल हटा दी और ये भी कह दिया कि अगर उनका इलाज नहीं हुआ तो उनकी जिंदगी खतरे में आ जाएगी। जी हां, ऐसा ही कुछ कहा मलिक ने कोर्ट के सामने। तो क्या क्या हुआ 6 मई की सुनवाई में, क्यों कोर्ट रूम में रो पड़े नवाब मलिक, सब कुछ आपको दिखाते हैं, बताते हैं। आप इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। तो नवाब मलिक को पीएमएलए कोर्ट ने एक बार फिर से न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। 20 मई तक के लिए मलिक की जेल बढ़ा दी गई है। अब अगली सुनवाई 20 मई को ही होगी। अब 6 मई को ही सुनवाई में नवाब मलिक को भी कोर्ट में पेश किया गया था, क्योंकि रिमांड यानी कि न्यायिक हिरासत खत्म हुई थी तो कोर्ट में पेशी जरूरी थी ताकि आगे क्या हो इसे तय किया जाना था। अब मलिक की भी कोर्ट में पेशी हुई और खुद नवाब मलिक ने कोर्ट के सामने बहुत कुछ कहा, यहां तक कि मलिक के आंसू निकल गए। हालांकि मीडिया को कोर्टरूम के अंदर जाने की परमिशन नहीं थी, लेकिन इंडिया टुडे के हवाले से जो खबर है वो बेहद ही हैरानी भरी है। खबर के मुताबिक नवाब मलिक ने कोर्ट को बताया कि उनका इलाज ठीक से नहीं होने दिया जा रहा है। जी हां, मलिक ने कोर्ट को बताया कि जेजे अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था, लेकिन ईडी के अधिकारी भी वहीं पर मौजूद थे। मलिक ने कोर्ट को बताया कि ईडी के अधिकारियों ने अस्पताल के डॉक्टर्स पर दबाव बनाया ताकि उन्हें यानी कि मलिक को जल्द से जल्द डिस्चार्ज किया जाए और वापस से जेल पहुंचाया जाए। नवाब मलिक ने बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि उन्हें सलाइन यानी कि ग्लूकोज की बोतल चढ़ाई जा रही थी, लेकिन बीच में ही उसे निकाल दिया गया, रोक दिया गया और आनन फानन में उन्हें बिना बताए डिस्चार्ज कर दिया गया और एक बार फिर से जेल के अंदर लाकर पटक दिया गया। अब पीएमएलए कोर्ट के सामने ये सब कुछ बताते समय नवाब मलिक के आंसू निकल आए। नवाब मलिक फफक कर रो पड़े। मलिक ने ईडी पर आरोप लगाया कि वो उनका यानी कि मलिक का इलाज होने नहीं दे रहे हैं, उनका क्रिएटिनिन लेवल बहुत ज्यादा बढ़ चुका है जो किडनी के लिए बेहद ही खतरनाक है और हालात ये हैं कि उनके साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है, उनकी जिंदगी खतरे में आ सकती है। लेकिन ये सब कुछ जानकर परख कर भी ईडी इलाज नहीं कराने दे रही है। सब कुछ नवाब मलिक ने कहा कोर्ट के सामने का। नवाब मलिक इस दौरान बेहद ही ज्यादा मायूस परेशान नजर आए। मलिक की हालत ये थी कि उनकी सारी की सारी अकड़ ताकत गायब थी जो कि पहले दिन नजर आ रही थी। नवाब मलिक ने प्राइवेट अस्पताल की जिद छोड़ दी थी, प्राइवेट डॉक्टर्स की जिद छोड़ दी थी, बस अस्पताल ले जाकर इलाज करने की मांग कर रहे थे।
नवाब मलिक यही नहीं रुके। मलिक ने कहा कि Arthur road jail के अंदर भी अधिकारी उनकी बात सुन नहीं रहे, उनकी हालत पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। मलिक ने कहा कि वो 18 दिन तक अपना दुखड़ा रोते रहे, अपनी हालत खराब वाली बताते रहे, लेकिन जेल अधिकारियों के आगे कुछ नहीं हुआ। जेल अधिकारियों ने कुछ नहीं सुना, कुछ नहीं किया। मलिक ने बताया कि जब वो चलने फिरने में ही असमर्थ हो गए, अक्षम हो गए, तो फिर व्हील चेयर पर उन्हें अस्पताल में भर्ती किया गया, अस्पताल लाया गया और वहां भी पूरा इलाज नहीं कराने दिया गया। मलिक ने कहा कि कोर्ट से सिर्फ मेरी यही प्रार्थना है कि मेरा इलाज कराया जाए, मुझे अस्पताल में भर्ती किया जाए ताकि मेरा इलाज हो सके, सर्जरी हो सके और मेरी जिंदगी बच सके। इससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए क्योंकि मेरी जिंदगी खतरे में आ चुकी है, बिना इलाज मुझे कुछ भी हो सकता है। अब जो नवाब मलिक पहले दिन से मैं झुकेगा नहीं कह रहे थे, वो अब पूरी तरह से बदल चुके हैं और मलिक की हालत इतनी खराब है कि वो कोर्ट में आंसू निकाल रहे हैं, दरख्वास्त कर रहे हैं और पूरी तरह से सरेंडर के मूड में दिख रहे हैं और वाकई में उनकी हालत बेहद ज्यादा खराब हो चुकी है। अब हालांकि कोर्ट ने भी ईडी को और अस्पताल को निर्देश दिया है कि अगले 3 दिन में मलिक की health report, medical report court में पेश की जाए ताकि देखा जा सके कि क्या उनकी हालत वाकई में खराब है, कैसी हालत है, क्या है, उन्हें कितने इलाज की, कितनी जल्दी इलाज की जरूरत है और उसके बाद ही कुछ हो पाएगा। हालांकि मलिक को प्राइवेट अस्पताल में इलाज करने की परमिशन नहीं मिली थी, उन्हें जमानत भी नहीं मिली थी जो कि हेल्थ ग्राउंड पर मांगी गई थी और जेजे अस्पताल से भी उन्हें वापस से डिस्चार्ज करके जेल भेज दिया गया। अब 3 दिन बाद मेडिकल रिपोर्ट उनकी कोर्ट में पेश की जाएगी, जिसके बाद ही आगे तय होगा कि क्या होगा, कैसे होगा और कोर्ट इस पर क्या फैसला देगी, वो मेडिकल रिपोर्ट के बाद ही तय होगा। तो आपका क्या मानना है, क्या वाकई नवाब मलिक की सारी ताकत अब खत्म होती दिख रही है? क्या मलिक की जिंदगी अब ऐसे ही कटेगी या फिर मलिक को कहीं से कोई राहत मिल सकती है? आप भी कमेंट करके अपनी राय जरूर दें, वीडियो को शेयर भी करें। तो नवाब मलिक के हालात बेहद ही खराब हैं, उनका इलाज चल रहा है। अब इलाज के बीच उनकी कंडीशन लगातार बिगड़ रही है। जेजे अस्पताल से जो खबरें आ रही हैं वो यही है कि उनकी कंडीशन क्रिटिकल है और क्रिटिकल कंडीशन के बीच उन्हें पहले आईसीयू में भर्ती कराया गया और साथ ही साथ आईसीयू से काम नहीं चलाया तो सीसीयू में भी भर्ती कराना पड़ा। अब ऐसे हालात के बीच 5 मई को नवाब मलिक की जमानत पर सुनवाई होनी है। बेल पर फैसला हो सकता है क्योंकि 5 मई को ही ईडी को अपनी रिपोर्ट भी अस्पताल में दाखिल करनी है और जेजे अस्पताल की रिपोर्ट्स के आधार पर ईडी अपनी रिपोर्ट तैयार कर रही है और 5 मई को ही कोर्ट अपना फैसला दे सकती है जमानत पर नवाब मलिक की। लेकिन इस बीच 5 मई की सुनवाई से ठीक पहले मलिक के मामले में ट्विस्ट आ गया है और अस्पताल के साथ ही डॉक्टर को लेकर भी नया मोड़ है। असल में सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर यह है कि नवाब मलिक और उनका परिवार जेजे अस्पताल पर राजी हो सकता है। जी हां, यह बहुत बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि जेजे अस्पताल पर नवाब मलिक का परिवार राजी हो सकता है, मान सकता है कि जेजे अस्पताल में ही इलाज कराया जाए और इस पर मलिक और उनका परिवार, उनके वकील मान सकते हैं। यही नहीं, खबर यह भी है कि जेजे अस्पताल में जो कुछ सुविधाएं मौजूद हैं उनके साथ ही परिवार मान सकता है और जो कुछ सुविधाओं की जरूरत है उन्हें उपलब्ध कराने की डिमांड कर सकता है। जी हाँ, जो सुविधाएं अस्पताल में नहीं है उन्हें यहाँ अगर मुहैया कराया जाता है, उन्हें यहाँ उपलब्ध कराया जाता है, तो इसके बाद मलिक और उनका परिवार जेजे अस्पताल पर मान सकता है, क्योंकि मलिक और उनके परिवार को आशंका है कि कहीं कोर्ट की तरफ से अस्पताल चेंज करने की बात या फिर अस्पताल अपने पसंद का होने की बात पर याचिका को कहीं रिजेक्ट ना कर दिया जाए। और इसी वजह से माना जा रहा है कि जेजे अस्पताल पर मलिक और उनका परिवार राजी हो सकता है, मान सकता है, क्योंकि इलाज कराना इस वक्त बेहद जरूरी है। मलिक के लिए सर्जरी कराना जीवन और मृत्यु का सवाल बना हुआ है। हालांकि इस पर भी नया ट्विस्ट आ गया है और डॉक्टर पर मलिक का परिवार एडामेंट हो सकता है, अड़ सकता है। जी हां, ये भी बड़ी खबर सूत्रों के हवाले से आ रही है कि मलिक का परिवार भले ही अस्पताल पर मान जाए, जिस अस्पताल पर एग्री कर जाए, लेकिन अपने पारिवारिक डॉक्टर से इलाज कराने और अपने जान पहचान के पसंद के डॉक्टर से सर्जरी कराने की मांग रख सकता है और कोर्ट में इस बात को मलिक और उनके वकीलों की तरफ से दलील में दी जा सकती है और इस पर मामला फंस सकता है, इस पर पेंच अटक सकता है। हालांकि अस्पताल पर मान जाने से थोड़ी सी मुश्किल दोनों तरफ से कम हो सकती है, लेकिन डॉक्टर पर अड़ गए तो फिर एक बार कहानी उलट भी सकती है, कुछ भी हो सकता है। और इसीलिए मलिक पर सुनवाई से ठीक पहले, जमानत के फैसले से ठीक पहले बड़ा ट्विस्ट, नया मोड़ इस पूरे केस में आ गया। अब सब कुछ पीएमएलए कोर्ट के फैसले पर, पीएमएलए कोर्ट के विवेक पर टिका हुआ है और 5 मई को इस पर बड़ा फैसला आना है। तो आपका क्या मानना है, कोर्ट का फैसला क्या हो सकता है? क्या नवाब मलिक के पक्ष में फैसला आएगा या फिर कोर्ट इस बार भी मलिक को निराश कर सकती है? कमेंट करके आप भी जरूर बताएं, वीडियो को शेयर भी करें। FLAME MEDIA report.